दोस्तो उसके बारे में जो हम जानते हैं वै के वल एक बूंद है जो हम नहीं जानते हैं वै एक महा सागर है अंत्रिक्स की गैराईउं को टटोलने वाले आईजक न्यूटन की एक आहवत उनी के जीवन पर सटीक बैठती है महान गणित ये भोतिक वैग्यानिक जियोतिश और दार्षनिक आईजक न्यूटन का नाम विज्ञान जगत में सुरन अक्षरों में लिखा जाता है मामुली से परिवार में जन्म लेने वाले इस बालक ने सौलवी शताबदी में विज्ञान जगत को हिला कर रख दिया था साइंस की दुनिया में इन्होंने कुछ ऐसे चमतकारी आविसकार किये कि उन्ही आविसकारों की निव पर आज डीप इस्पी साइंस और रिसर्च का महल खड़ा हुआ है बचपन में सरफर सेब गिरने से लेकर गुरुतवा करशन के नियमों को तलाशने तक इस बच्चे की कहानी जीवन के हर पड़ाव पर एक शांदार मोड लेती गई और एक नया इतिहास रचती गई नियूटन एक आम इंसान ना होकर एक किताब की तरह थे जिसके आखरी और शुरुआती पन्नों को पूरी दुनिया जानती है लेकिन इस किताब के कुछ रॉमांचक पन्ने आज भी एक रहस से है चलिए आज की इस वीडियो में इनी पन्नों को टटोलते हैं और नियूटन के जीवन को जरा करीब से जानते हैं एलो दोस्तो मैं हूँ आपका दोस्त सुरेश संचोरी आप दीख रहे हैं रहस से टेलिविजन यूट्यूब चैनल दोस्तो आप हमारे सेकेंड चैनल को भी सबस्क्राइब कर सकते हैं लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्सिन में दे रखी है जिस पर बहुत अच्छ अच्छी रिसर्च वाली वीडियो डाली जाती है विग्यान और वैग्यानिकों की कहानियों में आज भी जिन्दा सर आईजक न्यूटन के सफर की शुरुवात होती है 25 दिसंबर 1642 को जब इंग्लेंड के पच्छिम लिंकोलीन शरे के एक वुल्स थौर्प गाउं में आईजक न्यूटन का जन्म हुआ जन्म के तुरंद बाद ही डॉक्टर ने न्यूटन के ज़्यादा समय तक जिवित नहीं रहने के आसारों पर मोहर लगा दी दरसल न्यूटन एक प्री मेचौर बैबी थे जो की जन्म से ही बेहद कमजोर थे उनकी मा का कैना था कि जन्म के समय वो आकार में इतने छोटे थे कि एक छोटे से मग में समा सकते थे ऐसे में उनका जिवित रह पाना बीहद मुश्किल लग रहा था लेकिन न्यूटन सभी बाधाओं को पार करते वे एक दम स्वस्थ हो गए तीन साल के उमर में न्यूटन की मा ने दूसरी शादी कर ली जिसके बाद न्यूटन अपनी नानी के साथ रहने लगे उनकी देखरे का सारा जिमा नानी पर आ गया था दूसरी शादी करने के कारण न्यूटन का अपने मा के प्रती खास लगाव नहीं रहा क्योंकि उनके पिता दूबले पतले न्यूटन के प्रती खराब व्यवार रखते थे अपनी मा न्यूटन द्वारा त्याग किये जाने के अन्दबव ने न्यूटन को जंजोर कर रख दिया बच्पन में अकेले के एसास ने न्यूटन के व्यक्तितों को बनाया न्यूटन के अपनी मां के प्रती नफरत इतनी ज़्यादा थी कि किशोर अवस्ता में न्यूटन ने एक लिस्ट भी बनाई जिसमें उन्होंने अपने पापों का लेखा जोखा लेखा उस लिस्ट में एक पाप था कि मैंने माता और पिता स्मित के घर को जलाने की धंकी दी है, उनकी ये लाइन माता पिता के प्रती दिल में पलरी नफरत को दिखाती है इन घटनाओं का न्यूटन की जीवन पर गहरा प्रभावरा, एक एडल्ट के रूप में न्यूटन ने अपने आपको पुरी तरह कामों में डुबो दिया, उनकी कोई होबीज नहीं थी और ना ही उन्होंने कभी शादी की, यहां तक की सालों तक वे अपनी वेग्यानिक और गणीती एक होजों के बारे में चुप रहे और दुनिया को इसका आभास तक नहीं होने दिया, उनके इस रहसे में वेक्तितों को बनाने में सबसे बड़ा हाथ उनके बचपन का रहा है, बारा साल के उमर में न्यूटन का एड्मिशन इंग्लेंड की ग्रंथम में किंग स् कुछ करने की चहा न्यूटन में हमेशा जीवित रही, यही वज़े रही कि कड़ी मेहनत के बाद न्यूटन स्कूल के टॉप स्टूडेंट बनने में सफल रहे हैं, पंदरा साल के उमर में उनकी मां के विद्वा होने पर उन्हें किसान बनने को कहा, और पारिवारी खेती में हाथ बटाने के लिए कहा गया, लेकिन न्यूटन ने खेती की जगह पढ़ाई का रास्ता चुना, आखिरकार न्यूटन की मां को उनके बेटे के पूर हेडमास्टर ने उन्हें स्कूल लोटाने की अनुमती देने के लिए राजी कर लिया, वहाँ अपना शोद कारिये पूरा करने के बाद, न्यूटन ने आगे की पढ़ाई के लिए 1661 में ट्रिनिटी कॉलेज केंब्रीज विश्विद्याले में एडविंसन ले लिया, और वहीं से शुरू ही न्यूटन के माहन वैग्यानिक बनने की कहानी, सवालों का गुबार तो पहले से ही इस माहन हैंकर बिमारी फैलने के बाद, उनिश्विटी के दरवाजे बंद हो गए, जिसके बाद न्यूटन घर जाने के लिए मजबूर हो गए, ऐसे में न्यूटन एक दिन बगीचे पर बैठे हुए, आचानक न्यूटन ने पेट से सेब गिरते हुए देखा, जिसके बाद वो जान गए कि वो क्या खोजने के लिए बने हैं, गिरते हुए इस सेब ने सब कुछ बदल दिया, या फिर यूँ कहे कि इस सेब ने विज्ञान के एक नए एरा की शुरुआत की, जिसके नीव न्यूटन के ग्रिविटेशनल लो ने रखी, सेब के पेट से नीचे गिरने की घटना न्यूटन के लिए इतनी बड़ी थी, कि उन्होंने इस सवाल के जबाब खोजने के लिए कही वर्सों तक अध्यन किया, और पता लगाया कि जब तक ग्रिविटेशनल फोर्स रहेगा, तब तक वे चीज नीचे आएगी, जब गुरुतवा कर्षन बल खत्म हो अपनी खोज के बूते पर न्यूटन ने दुनिया को गती के ती नियम दिये, जिन्हें आज हम थ्री लो अप मोशन के नाम से जानते हैं, साल 1689 में न्यूटन ने केंब्रीज में एक मेट्स प्रोफेसर के तोर पर बच्चों को पढ़ाया, आपको बदा दे कि ये दुनिय पुरानी यूनिश्रिटी में से एक थी, आलांकि न्यूटन ने 30 साल तक केंब्रीज में काम किया, लेकिन बच्चों को पढ़ाने में न्यूटन को खास मजा नहीं आता था, यहां तक की बच्चे भी न्यूटन के लेक्चर में कुछ खास रूची नहीं दिखाते थे, न् जीवो गरीब थियोरी और प्रेक्टिकल को अंजाम दिया, अपनी आप्टिक थियोरीज के बाल पर न्यूटन ने एक टेलिस्कोप डिजाइन किया, इस टेलिस्कोप में न्यूटन ने लेंस की जगे शीशों का इस्तेमाल किया, और ताकतवर उपकरण को बनाया जो उस सम के बीच मशूर हो गए, इस लोगपिरियता ने न्यूटन को अपने लाइट और कलर एक्सपारिमेंट को रोयल सोसाइटी के सामने रखने की हिम्मत दी, इंग्लेंड में रोयल सोसाइटी बुद्धी जीवी लोगों का वो समहू था, जो एक दूसरे के काम को साजा करने औ दरसल न्यूटन से पहले अरस्तु जैसे वैज्यानिक इस बात को रखते आये थे कि रोश्णी का कोई रंग नहीं होता है, और सभी रंग लाइटनेस यानिकी सफेद और काले रंग से आते हैं, कुछ वैज्यानिकों का तो ये भी मानना था कि इंदर धनूस के रंग इंद आलोचनां से गुजरना पड़ा, यहां तक कि राबर्ट हुक ने न्यूटन के लाइट और कलर थियोरी को खुली चुनोती भी दी, इस माहन वैज्यानिक को अपने काम की ऐसी आलोचना जरासी भी रास नहीं आई, उन्हें खुद पर भरोसा रहा कि वे सही थे, ऐसे में उ लाइट साथ रंगों में बढ़ती नजर आई, कई वैज्यानिक इस परियोग को जानते थे, और उनका मानना था कि प्रिजम खुद ही प्रकास को इतने रंग में बाटता है, लेकिन जब न्यूटन ने इस प्रकास को रेफलेक्ट करके दूसरे प्रिजम से निकाला, तो व नमारा नहीं थी, और यही वज़े रही कि विज्यान को जन देने वाले इस वैज्यानिक ने खुद को सफी फिलोसोपर से अलग कर लिया, और खुद को कटरपंती धार्मिक और रसायन विज्यान कारिये के लिए समर्पित कर दिया, घर लोटने के बाद नियूटन ने ने और केमिस्ट्री के समझने के लिए खुद को पूरी तरह से इसके अध्यन में लगा दिया, इस अध्यन ने नियूटन के कही विचारों को आकार दिया और जिन में से एक ग्रिविटी का नियम था, इस महान वैज्यानिक ने अपने जीवन में कही उतार चड़ाव देखे, म नेचरलिस, प्रिंसिपिया, मैथेमेटिका नाम के अपनी किताब को फबलिस किया, इस किताब को आमतोर पर प्रिंसिपिया के नाम से जाना गया, यही वो किताब थी जिसने नियूटन के थ्री लोग आप मोशन को दुनिया जगत के सामने उजागर किया, यह तीन नियम वि तोरच की ग्रेविटी से सभी ग्रह प्लानेटरि ओर्बिट में रहते हैं कैसे चंदर्मा पृत्वी के चार ओर घुमता है और कैसे बरस्पती के चंदर्मा उसके चार ओर घुमते हैं लोप मौसन न्यूटन की सब्से बड़ी खोज थी और उनके दिमाग में उपजरे सभी सवालों का जबाब था इस नियम ने नियुटन को सभी प्लेनेट के मास को कैलकुलेट करने में मदद की साथी साथ ये भी बताया कि कैसे प्रित्वी पॉल्स पर फ्लेट है और भूमद्य रेखा पर उबरी हुई नियुटन ने बताया कि सूरिया और चंदर्मा के गुरुतवा कर्षन खीचाव से प्रित्वी पर राइडल स्यानी की जवार बनते हैं उनका मानना था कि ग्रेविटी युनिवर्स में सभी चीजों को बैलेंस रखने का काम करती है बहुत दीक तोर पर खुद को हमेशा अध्यन से जोड कर रखने की वज़े से एक समय ऐसा आया जब न्यूटन जिससे माहन वैग्यानिक को मेंटल ब्रेकडाउन का शेकार होना पड़ा लगातार कही रातों और हपतों तक बिना रुके काम करने की वज़े से उन्हें इस स्तिथी से गुजरना पड़ा लेकिन न्यूटन के नाजुक मानसीक स्वास्ते ने उनके काम में कोई बादा नहीं आई उन्होंना अपने अध्यन और खोज की आत्रा जारी रखी न्यूटन सफलता की रहा पर जितने उपर गए उन्हें नीचे खींचने वाले कही वज़्यानिक भी उनके साथ चल रहे थे एक जर्मन फिलोसोफर गॉट्फरीड लिबनीच ने उनकी कैलकुलस की थियोरी पर आदारित अपनी एक नई कैलकुलस लेकर आये जिसे न्यूटन 20 साल पहले ही खोज चुके थे और उनके विचारों को चुरा कर गटफरीड लिबनीच एक नई थियोरी फेस कर रहे थे लेकिन दूइदा ये थी कि उन्होंने अपने इस काम को कभी पब्लिश नहीं किया था ऐसे में दोनों वैग्यानिकों के बीच का ही सालों तक कैलकुलस की थियोरी को लेकर विवाद रहा और इस बात पर दोनों के बीच कड़ी टकर रही किसल में ये थियोरी किसकी है लेकिन 1713 में उनकी इस परिशानी का भी हल खोज लिया गया जब न्यूटन 20 साल पुराने अपने नोट की बदत से ये साबित करने में सफल रहे कि ये थियोरी उनी के द्वारा लिखी गई थी गटफ्रीड लिबनीच कोई पहले वैग्यानिक नहीं थे जिन्होंने न्यूटन के कारिये और उनके वैक्तितों से चिट थी बलकि रॉबर्ट हुक जेसे वैग्यानिक भी न्यूटन को नीचा दिखाने का कोई मोका नहीं छोड़ती थे लेकिन इस वैग्यानिक के लिए ऐसी आरचनों का कोई अस्तित्व नहीं था अपने जीवन काल में न्यूटन ने कही आविसकारों को जन्द दिया वैग्यान से लेकर राजनिच्टी तक न्यूटन ने हर छितर में अपना हाथ आजमाया और सफल भी रहे उनका कहना था कि यदि मैं दूसरों की तुलना में खुद को आगे पाता हूँ तो ऐसा मैं महान दिगज़ों के कंदों के सारे पर ही कर पाया हूँ सीधे सब्दों में कहे तो पहले महान वैग्यानिकों के आविस्कारों के दम पर ही में ये आविस्कार कर पाया हूँ 193 IQ वाले इस वैग्यानिक ने Modern Physics को बनाया लेकिन उनका मानना था कि विग्यान जगत एक मासागर की तरह है जिसके बारे में हम केवल एक बूंद भी नहीं जानते हैं 84 साल के उमर में जब हमने इस महान Mathematician को खोया तो हमने एक शांदार Natural Philosopher भौतिक वैग्यानिक और जियोतिस को भी खोया लेकिन उनकी मौत ने एक नए Scientific Youth की शुरुवात की जिसमें वे हमेशा के लिए The Great Legend Sir Isaac Newton के नाम से अमर हो गए तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही अब आपकी Sir Isaac Newton के बारे में क्या राह है अपनी प्रतिक्रिया हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताए वीडियो के अंत्र तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद